ओम चांती, बाबा ने हमें बहुत बड़ा कारिय भी दिया है और टाइटिल भी दिया है, तुम हो माक्स्टर सुख करता, दुख हरता, तुम्हें दूसरों के दुख हरने हैं, आगे चल कर तुम्हें सारे संसार को दुखों से मुप्त करना होगा, और एक बहुत ही बड़ी बात कह दी, जब तक तुमने सभी को दुखों से मुक्त नहीं किया, तुम घर नहीं जा सकोगे, तो जैसे एक डॉक्टर का करतव होता है, किसी की बिमारी ठीक करना, हमारा भी परम करतव है, कि हम दूसरों के दुख हरते चलें, संसार में दुखों की बाढ ही हुई है, और ये दुख दिनों दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, भगवानों आच, दुखों के पहाड गिरने वाले हैं संसार में, क्योंकि विनास का खेल कारंभ होगा, सभी को उनके कर्मों की सजा मिलेगी, और वो सजा मनुस को बहुत पिडित करेगी, मांसिक रूप से भी, सारिरिक रूप से भी, व्यवारिक रूप से भी, संबंदों और संपरकों में भी, तो हम अपने को सुखों के खजाने से इतना भरें, कि हम दूसरों के दुख हरता बन जाएं, इसके लिए आवजशक है, कि हम लंबा काल दुख से मुप्त रहें, सुक्स्म लहर भी दुख की हमें इस पर्स न करें, दुख और सुख जीवन में आते हैं, ये ग्यात होते हुए भी कि ये दुख है, हम दुख ही न हों, हम सक्सी भाव अपना लें, दुख में भी सुख की फेलिंग में रहें, इसका अर्थ है, कितना भी दुख हो चाहे सारी रिक बीमारियां हों, लेकिन हम ऐसरीरी होकर रहें, बाबा की चत्र चाया में रहें, इस अनुभव में रहें कि वो हमारे साथ है, हमारा बात ही दुखरता सुख करता है तो एक अंत्रिक सुख की फीलिंग रहेगी और वो दुख बहुत कम हो जाएगा हम स्वयम में दूसरी बात इस वर ये सुख भरें जब हमारे अंदर सुखों का खजाना भरपूर होगा तो जिस पर भी हम नजर डालेंगे उसके दुख समाप्त होते जाएंगे हमारे बोल दूसरों के लिए सुखदाई बन जाएंगे हम संकल्पों से ही वाइब्रेशन्स देकर दूसरों के दुख हर सकेंगे तो हम लंबा काल तक अपने अंदर सुखों के खजाने भरें सबेरे सबेरे हमें बहुत सुख मिलता है देखिए आँख खुलती है और प्रभू मिलन होता है आँख खुलती है और हम योग अभ्यास करते हैं हम उठते ही हैं भगवान से मिलने के लिए हम उटते ही हैं उससे सारो खजाने लेने के लिए। बहुत सुख मिलता है सबेरे सबेरे। जितना जितना हम आत्मोधिमानी होकर बैरते हैं। स्वदर्शन चक्रधारी बनते हैं, हमें सुख बहुत ज्यादा अनुभव में आता है, ये सुख का खजाना हमारे अंदर भरता जाता है, दूसरा, हम अपना सुख बढ़ाएं मुल्ली से, मुल्ली माना भगवान हमसे बाते करता है, वो हमसे रूरियान करता है, मुल्ली माना बाबा हमें अनेकी स्मर्थियां दिलाता है, हमारे सुखों के दिनों की याद दिलाता है, और याद दिलाता है, तुम्हारे सुख के दिन आए की आए, ये सुखों का खजाना हम बढ़ाते चलें सारा दिन पुन्य करम करके दूसरों को सुख देकर यग सेवा करके हम ये सुखों की पूझी अपने में भड़ते चलें तो जितनी जितनी पूझी हम भरेंगे उतना ही हम दूसरों को बाइट सकेंगे तो आज सारा दिन इस स्वमान में रहेंगे मैं मास्तर सुख करता दुख हरता हूँ और सारे संसार को वाइब्रेशंस देंगे हर गंटे में एक बार इस संकल्प से के सभी के दुख समाप्त हो जाएं विधी यही ग्लोब के उपर हम हैं सर्व सक्तिवान पर बुद्धी स्थिड है उसकी सक्तियों की केरने हम में आ रही हैं और हमसे चारों और फैल रही हैं और यह सक्तियों की केरने सभी के दुख हर रही हैं बहस्य अभ्यास हर गंटे में एक बार अवस्य करेंगे ओम शांति